हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Samrat education में। दोस्तों, इस वीडियो में आप लोगों के लिए Extension Education का पाँच से छः मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ, जो एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसमें से कुछ प्रश्न आपके एग्जाम पूछे जा सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, एकीकृत ग्रामीण विकास योजना क्या है? तो एकीकृत ग्रामीण विकास योजना का वर्णन कीजिए या एकीकृत ग्रामीण विकास योजना क्या है, तो ऐसा आपके एग्जाम पे क्वेश्चन पूछ सकता है। तो पहले दोस्तों मैं आप लोग बता देता हूं कि इस योजना के अंतर्गत हुआ क्या था। इस योजना के अंतर्गत दोस्तों जो एकीकृत ग्राम विकास योजना होता है, इसके अंतर्गत आर्थिक विषमता को दूर करने का कार्य किया गया था। मतलब दोस्तों जो आर्थिक विषमता का मतलब यह है कि कोई अमीर है, कोई गरीब है, कोई ज़्यादा अमीर हो गया, कोई ज़्यादा गरीब है। दोस्तों उस विषमता को दूर करने के लिए इस योजना की एक प्रयास किया गया था। तो दोस्तों देखते हैं इसमें क्या है। इस योजना के अंतर्गत आर्थिक विषमता को दूर करने का एक प्रयास किया गया था। इसका मुख्य लक्ष्य गरीबी को दूर करना, बेरोजगारी को दूर करना था। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया आप लोगों को, इसका अंतर्गत आर्थिक विषमता को दूर करना, गरीबी और बेरोजगारी को दूर करना था। इसकी शुरुआत भारत सरकार द्वारा सन उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में किया गया तथा छठी पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी में लागू किया गया। दोस्तों इसका शुरुआत सन उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में हो गया था, लेकिन लागू छठी पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ अस्सी में हुआ। तो उम्मीद करते हैं आप लोग समझ में आया होगा। इसमें बता देते हैं दोस्तों कि जो ग्रामीण लोग हैं वह किसका उत्पादन करके अपने आर्थिक विषमता को दूर कर सकते हैं, बेरोजगारी को दूर कर सकते हैं। तो कृषि उत्पादन के अंतर्गत कृषि यंत्रों, उर्वरकों, अन्य भंडारण की कोठरियाँ, कृषि प्रदर्शनी, बैल तथा बैलगाड़ी, कृषि सेवा, उद्यान फल, सब्जी, वनीकरण, व्यावसायिक वन, जलाऊ, लकड़ी के वन लगाना, पशुपालन, दुधारू पशुओं का वितरण, कुक्कुट इकाई स्थापना, भेड़ पालन, बकरी पालन, सिंचाई कार्यक्रम एवं सामुदायिक सिंचाई योजनाओं पर अमल करके लाभ पहुंचाया जाता है। तो दोस्तों कहने का मतलब यह है कि जो ग्रामीण लोग होते हैं वह कौन सा कार्य करके अपने विकास को करेंगे, अपने आर्थिक विषमता को दूर करेंगे, अपने बेरोजगारी को दूर करेंगे। तो दोस्तों इसमें वो बहुत से काम कर सकते हैं, जैसे कृषि सेवा, उद्यान, फल व सब्जी, वनीकरण, व्यावसायिक। तो दोस्तों ये जो मैं बता रहा हूँ आपकी सीरीज में दिया हुआ है, आप लोग देख लीजिएगा, पेज नंबर फोर्टीन पे है। और चलिए आगे चलते हैं। उम्मीद करते हैं आप लोगों को पहला क्वेश्चन समझ में आया होगा। आगे देखते हैं कृषि विकास केंद्र, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों सब है। तो कृषि विकास केंद्र का वर्णन करना है, टिप्पणी लिखना है जो भी। तो कृषि विकास केंद्र स्थापित करने का मुख्य उद्देश्य ग्रामीण युवक युवतियों को उपयुक्त व्यावसायिक प्रशिक्षण देना है। दोस्तों जो कृषि विकास केंद्र होता है, इसका इसको स्थापित करने का मुख्य उद्देश्य यह था कि ग्रामीण जो गांव के युवक युवतियां हैं, लड़के लड़कियां हैं, उनको उपयुक्त शिक्षा, व्यावसायिक शिक्षा प्रदान करना, जिससे शिक्षा लेकर वो अपना व्यवसाय कर सकें, जिससे वे अपनी सामाजिक आर्थिक दशा सुधार सके।
एक केंद्र राष्ट्रीय कृषि आयोग उन्नीस सौ इकहत्तर के तिहत्तर, उन्नीस सौ इकहत्तर से तिहत्तर के सुझाव पर सन उन्नीस सौ तिहत्तर में डॉक्टर मोहन सिंह मेहता, दोस्तों ध्यान दीजिएगा, कृषि विकास केंद्र की जो शुरुआत हुई थी दोस्तों डॉक्टर मोहन सिंह मेहता की अध्यक्षता में समिति बनाकर शुरू किया गया था। इन्हीं की आज्ञा पर सन उन्नीस सौ चौहत्तर में प्रथम कृषि विज्ञान केंद्र पांडिचेरी में स्थापित किया गया था। सातवीं पंचवर्षीय योजना तक प्रायः प्रत्येक जिले में कृषि विज्ञान केंद्र खोलने की व्यवस्था की गई थी, परंतु दसवीं पंचवर्षीय योजना तक भी, दसवीं योजना तक भी सफलता न मिल पाई। तो दोस्तों कृषि विकास केंद्र का मुख्य उद्देश्य यह है, उसका स्थापित करने का मुख्य उद्देश्य यह है कि ग्रामीण युवक युवतियाँ उससे व्यावसायिक शिक्षा प्राप्त करें, जिससे वह अपने आर्थिक और सामाजिक दशा को सुधार सके। इस केंद्र की शुरुआत सन उन्नीस सौ इकहत्तर से उन्नीस सौ तिहत्तर के बीच में डॉक्टर मोहन सिंह मेहता की अध्यक्षता में समिति बनाकर शुरू किया गया। इन्हीं के आधार आज्ञा पर सन उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में पहला कृषि विश्व कृषि विज्ञान केंद्र पांडिचेरी में स्थापित किया गया। और दोस्तों इसका लक्ष्य बनाया था कि सातवीं पंचवर्षीय योजना तक प्रत्येक जिले में कृषि विश्व विज्ञान केंद्र खोलने को, लेकिन दसवीं पंचवर्षीय योजना तक भी सफलता न मिल पाई। और देश में कुल पाँच सौ नवासी कृषि विज्ञान केंद्र इस समय हैं। देश में पाँच सौ नवासी विज्ञान केंद्र इस समय स्थापित हैं। दोस्तों आगे चलते हैं, देखते हैं भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद द्वारा चलाई गई यह परियोजना किन किन उद्देश्यों की पूर्ति करती है, तो उसके बारे में देखते हैं। यहाँ पे कृषि उद्योग, पशुपालन तथा मछली पालन की उन्नत विधियों से किसानों, ग्रामीण महिलाओं, युवतियों तथा प्रसार कार्यकर्ताओं को प्रशिक्षित करना। तो दोस्तों इसका उद्देश्य यह पूर्ति करता है कि कृषि उद्योग कैसे करें, पशुपालन तथा मछली पालन की उन्नत विधि से लाभ कैसे पाए, ग्रामीण महिलाओं, युवकों तथा प्रसार कार्यकर्ताओं को प्रशिक्षित कैसे करें। तो दोस्तों ये सब इसका उद्देश्य है। आगे देखते हैं अगला पॉइंट, शिक्षित ग्रामीण युवकों को उक्त विषय में पत्राचार विधि से द्वारा प्रदर्शित प्रशिक्षित करना। अगला है विशेषकर खरीफ और रबी फसलों पर कृषि के लिए सेमिनार करना। अगला है प्रसार शिक्षा कार्यक्रम के अंतर्गत प्रदर्शनी, गोष्ठी, फील्ड ट्रिप, कृषि एवं पशुपालन की नई विधियों के प्रसार के लिए आयोजन करना। यह एक पॉलिटेक्निक का रूप है दोस्तों, जिसमें विभिन्न विषयों के विशेषज्ञ कार्यरत हैं। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को दोनों प्रश्न समझ में आया होगा। आगे चलते हैं, गुड़गांव परियोजना, Gurgaon project जो दोस्तों जिसे कहते हैं, तो राज्य की ओर से पहली बार गुड़गांव जिले में गांव के विकास का कार्यक्रम चलाया गया था। तो दोस्तों ध्यान दीजिएगा, राज्य की ओर से पहली बार गुड़गांव जिला दोस्तों एक है, जिले में गांव के विकास का कार्यक्रम चलाया गया था, जिसमें गुड़गांव जिले में 1920 ईस्वी में एफ एल ब्रेनी दोस्तों ये डिप्टी कमिश्नर के रूप में पदभार ग्रहण किए। उसके पश्चात अपने जिले में उन्होंने ग्रामीण विकास की योजना प्रारंभ की, जो Gurgaon project के नाम से प्रसिद्ध हुआ। तो दोस्तों इसमें क्या बताया गया है कि पहली बार गुड़गांव जिले में विकास के कार्य विकास का कार्यक्रम चलाया गया था सन 1920 ईस्वी में। एफ एल ब्रेनी दोस्तों एक डिप्टी कमिश्नर के रूप में पदभार ग्रहण किया। उन्होंने पदभार ग्रहण करने के पश्चात ग्रामीण विकास की योजना प्रारंभ की, जो Gurgaon project के नाम से प्रसिद्ध हो गया। इसका उद्देश्य दोस्तों यह था कि कृषि उपज को बढ़ाना, कृषि में उपज को कैसे बढ़ाएं और फिजूल खर्ची को कैसे रोकें, मतलब दोस्तों जो बिना मतलब के खर्च करते हैं उसको रोकना, स्वास्थ्य संबंधी स्तर में सुधार करना, स्त्री शिक्षा का विकास करना, गृह विकास करना। तो दोस्तों यह सब इसका उद्देश्य था। दोस्तों इस कार्यक्रम में भी कुछ सफलता मिली, लेकिन यह कार्यक्रम भी ज़्यादा दिन तक ना चल सके, क्योंकि दोस्तों जो एफ एल ब्रेनी थे उनका जब स्थानांतरण हो गया, ट्रांसफ़र हो गया, तो उन्हीं की इच्छा पर यह जो प्रोजेक्ट था चल रहा था। उनके ट्रांसफ़र के बाद धीरे धीरे यह प्रोजेक्ट भी समाप्त हो गया। तो गुड़गांव परियोजना में सन 1920 ईस्वी में एफ एल ब्रेनी ने पदभार ग्रहण किया गुड़गांव जिले में। उसके बाद उन्होंने ग्रामीण विकास की योजना प्रारंभ की, जो Gurgaon project के नाम से प्रसिद्ध हुआ। यह योजना भी ज़्यादा दिन तक न चल सकी, क्योंकि उनका स्थानांतरण हो गया। उनका स्थानांतरण होने से उनके साथ साथ यह योजना भी धीरे धीरे समाप्त हो गई। तो दोस्तों यह हो गया Gurgaon project. इसका नीलोखेड़ी परियोजना, नीलोखेड़ी परियोजना दोस्तों श्री एस के डे ने यह योजना, एस के डे मतलब दोस्तों यह एक विशेषज्ञ हैं। श्री एस के डे ने यह योजना पाकिस्तान से आए लगभग 700 लोगों को बसाने के उद्देश्य से 1948 में बनाई थी। जो जो नीलोखेड़ी परियोजना है इसको एस के डे ने पाकिस्तान से आए लगभग 700 लोगों को बसाने के उद्देश्य से 1948 ईस्वी में बनाई थी। करनाल और कुरुक्षेत्र के ल, के बीच लगभग 100 एकड़ दलदली जमीन का उपयोग करके इस योजना को प्रारंभ किया। इस योजना का नाम मजदूर मंजिल था। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, इस योजना का मज, नाम मजदूर मंजिल था। तो इस योजना के जो निदेशक थे दोस्तों श्री एस के डे, बाद में भारत सरकार के सामुदायिक विकास के मंत्री भी बने थे। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, इस योजना को पाकिस्तान से आए लगभग 700 लोगों को बसाने के लिए सन उन्नीस सौ अड़तीस अड़तालीस ईस्वी में बनाया गया था। करनाल और कुरुक्षेत्र के बीच लगभग 100 एकड़ दलदल का दलदल जमीन का प्रयोग करके इस योजना को प्रारंभ किया गया था। इस योजना का नाम मजदूर मंजिल था। तो इस परियोजना के जो निदेशक थे डॉक्टर एस के डे, बाद में भारत सरकार के सामुदायिक विकास के मंत्री बने। इसका मुख्य उद्देश्य क्या क्या है दोस्तों?
जीवन के सभी क्षेत्रों में आत्मनिर्भरता, जीवन के सभी क्षेत्रों में आत्मनिर्भरता को प्राप्त करना। दूसरा है लोगों के अनुभव के आधार पर उन्हें व्यावसायिक प्रशिक्षण तथा व्यवस्था दिलवाने की व्यवस्था करना। मतलब दोस्तों यह है कि यदि कोई कार चलाना जानता है तो उसे उसकी योग्यता के अनुसार कार चलाने के लिए उसे रोजगार देना, उसे प्रशिक्षित करना। अगला देख आगे देखते हैं इसका स्कोप क्या क्या है। नीलखेड़ी के आसपास सौ गांव में कार्य किया गया। जो नीलखेड़ी इसके गांव के आसपास सौ लोगों का सौ गांव में काम किया गया। ग्राम सेवक, समाज विकास अधिकारी तथा प्रखंड में काम किया गया। सहकारी संस्थाओं का विकास और प्रचार किया गया। आगे देखते हैं दोस्तों, मनोरंजन की सुविधा की गई। इसी योजना के अंतर्गत दोस्तों नीली खेड़ी योजना के अंतर्गत मनोरंजन की भी सुविधा की गई। समाजवादी समाज की स्थापना का प्रयास भी किया गया। आगे देखते हैं gram panchayat के कार्य। Gram panchayat के क्या क्या कार्य हैं दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है, हर बार एग्जाम पूछा जाता है और आप लोगों को आसानी से समझ में भी आ जाएगा। मैं फिर से आप लोगों को बता देता हूँ, यदि इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक और व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, मैसेज करके आप इसका पीडीएफ ले सकते हैं। तो gram panchayat ग्राम की स्वच्छता, जो gram panchayat होता है दोस्तों वह गांव की स्वच्छता, प्रकाश, सड़कों, औषधालयों, कुओं की सफाई और मरम्मत, सार्वजनिक भूमि, पैट, बाजार तथा मेलों और चारा गांव की व्यवस्था करती है, जन्म मृत्यु का लेखा करती है और खेती उद्योग, धंधों एवं व्यापारियों की उन्नति, बीमारियों की रोकथाम, शमशानों और कब्रिस्तानों की देखभाल करती है। दोस्तों ये सब gram panchayat के कार्य हैं। आगे देखते हैं Zila panchyat. Zila panchyat panchayati raj व्यवस्था की अंतिम व उच्चतम संस्था है। केवल असम में यह उपविभागीय स्तर पर स्थित है। दोस्तों ये क्वेश्चन मैं सीधे से लिया हूँ। प्रायः सभी राज्यों में इसे Zila panchyat कहते हैं, असम में इसे मौखिक परिषद कहते हैं। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, Zila panchyat को असम में मौखिक परिषद कहते हैं। Zila panchyat के गठन के लिए पचास हजार की आबादी पर एक जिला पंचायत सदस्य को प्रत्यक्ष मतदान से जनता चुनती है। तो Zila panchyat के गठन के लिए पचास हजार की आबादी पर एक जिला पंचायत सदस्य को प्रत्यक्ष मतदान से जनता चुनती है। चुने गए जिला चुने गए सदस्य Zila panchyat के अध्यक्ष का चुनाव करते हैं। Zila panchyat का वित्त प्रबंध मुख्यतः राज्य सरकारों के अनुदान तथा कुछ स्थानीय स्तर पर कर लगाने से होता है। Zila panchyat के कार्य मुख्यतः पंचायत समितियों के कार्यों व आय व्यय की देखरेख, क्षेत्र पंचायत के बजट की स्वीकृति, राज्य सरकार को विकास कार्यक्रमों पर सुझाव देना तथा सरकार के विकास कार्यक्रमों को कार्यान्वित करना आदि प्रमुख कार्य होते हैं। जिला विकास अधिकारी Zila panchyat के अध्यक्ष का सचिव होता है। तो दोस्तों यह था Zila panchyat. आगे देखते हैं Indira mhila yojna.
जो कि दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस योजना के माध्यम से प्रदेश की महिलाओं को ऋण उपलब्ध कराया करवाया जाता है, जिस पर सरकार द्वारा उनको अनुदान मुहैया कराया जाएगा। यह योजना प्रदेश की महिलाओं को सशक्त एवं आत्मनिर्भर बनाएगी। इंदिरा महिला योजना क्या है दोस्तों? इस योजना के अंतर्गत दोस्तों महिलाओं का ऋण उपलब्ध कराया जाता है, जिससे सरकार द्वारा उनको अनुदान मुहैया कराया जाएगा। यह योजना प्रदेश की महिलाओं को सशक्त एवं आत्मनिर्भर बनाने के लिए बनाई गई थी। आगे देखते हैं इसके बारे में और। देश के 200 संबंधित बाल विकास स्कीम में प्रारंभ यह योजना 20 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को शुरू की गई थी। इंदिरा महिला योजना दोस्तों कब शुरू की गई? 20 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में शुरू की गई थी। इसका उद्देश्य ग्रामीण स्तर की महिलाओं में निर्णय लेने की क्षमता विकसित करना तथा उनको अपने अधिकारों के प्रति सचेत करना, शरीर व ग्रामीण क्षेत्र में इन महिलाओं को संगठित करने के लिए आंगनबाड़ी योजना प्रारंभ की गई है। आंगनबाड़ी केंद्र पर महिला केंद्र विकसित किए गए हैं, जहां पर इंदिरा महिला ब्लॉक सोसाइटी का गठन किया जाता है। इंदिरा महिला केंद्र में लगभग 100 से 250 महिलाओं का सदस्य बनाया जाता है। एक विकासखंड में लगभग 120 आंगनबाड़ी केंद्र विकसित किए जाते हैं। प्रत्येक इंदिरा महिला ब्लॉक सोसाइटी में लगभग 12,000 से 30,000 महिलाओं से संपर्क स्थापित किया जाता है। इस प्रकार यह अपेक्षा की जाती है कि पहले वर्ष में न्यूनतम 24 लाख महिलाओं की सहभागिता हो सकेगी। तो दोस्तों इंदिरा महिला योजना के बारे में मैंने आप लोगों को बताया। उम्मीद करते हैं आप लोगों को सब समझ में आ रहा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक और व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, मैसेज करके आप इसका पीडीएफ ले सकते हैं। और दोस्तों यदि इसके आगे भी और वीडियो चाहिए तो नेक्स्ट वीडियो लिख कर आप लोग कमेंट कर दीजिएगा, इसके बाद मैं अगला वीडियो डाल दूँगा। जय हिंद।